Hello friends, welcome back to my channel Anamika Annu. आज हम बनाएंगे homemade face wash, जिसके लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी नीम पाउडर की। अगर आपकी oily skin है तो आप दो चम्मच कर सकते हैं, वरना आप एक चम्मच पाउडर कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे ऑरेंज का पाउडर। फ्रेंड्स, ये face pack बहुत ही अच्छा वर्क करेगा, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। उसके बाद हम लेंगे कस्तूरी हल्दी, या ये किचन की हल्दी नहीं, ये अलग है। अगर आपके पास ये नहीं है, ये फेस वाली होती है, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप किचन की थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे चंदन का पाउडर। चंदन का पाउडर यहाँ पे लेंगे हम। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें। आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार बना सकते हैं, आपको जितनी भी क्वांटिटी चाहिए। उसके बाद पपाया face pack लेंगे, पपाया का पाउडर। उसके बाद हम ऐड करेंगे कुकुम्बर का पाउडर, थोड़ा सा ऐड करेंगे इसको। आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार यहाँ पे आप कर सकते हैं कम ज़्यादा। उसके बाद मुल्तानी मिट्टी ऐड करेंगे थोड़ी सी। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप थोड़ी सी ऐड करें, आधा चम्मच। ऑयली है तो आप दो चम्मच कर सकते हैं। उसके बाद रोज़ पेटल यहाँ पे ऐड करेंगे। अगर आपके पास है तो आप ये ऐड करिए, नहीं है तो ये ना ऐड करिए, ये ऑप्शनल है आपके लिए। उसके बाद हम ऐड करेंगे बेसन। बेसन इसमें चार चम्मच डालेंगे, चार से तीन चम्मच ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें हम चावल का आटा ऐड करेंगे।
ढाई के आसपास। आप यहाँ पे आटे का भी ऐड कर सकते हैं या मसूर दाल का भी ऐड कर सकते हैं, या आपके पास जो है आटे का या चावल का या मसूर दाल का वो भी ऐड कर सकते हैं। ये चंदन पाउडर है जिसमें नीम पाउडर एंड चंदन पाउडर, मुलेठी पाउडर तीनों ऐड हैं इसी में। इसको भी हम थोड़ा सा ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, कोई भी होम रेमेडी है एक ही बार में रिजल्ट नहीं मिलता है। आप इसे वन से टू वीक यूज़ करिए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जितने भी होममेड प्रोडक्ट हैं वो एक ही बार में वर्क नहीं करता है। क्रीम हो या face wash हो, face pack हो, कोई सा भी हो, आपको तीन से चार बार लगाने पर ही अगर अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो वन से टू वीक ज़रूर ट्राई करें। ये अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद थोड़ा सा मैं यहाँ पे सूखा अलग निकालूंगी। अगर किसी को आपको अगर झाग वाला face wash बनाना है तो आप कोई सा भी face wash ऐड कर सकते हैं इसमें, जो आपके पास हो या जो आपको पसंद है। अगर आप सूखा इसे रखना चाहते हैं तो एक डिब्बे में स्टोर कर लीजिए। आप जब face wash करें तो आप इसे, इसमें हम थोड़ा सा face wash ऐड करेंगे, जिनको झाग वाला face wash चाहिए। इसमें थोड़ा सा पहले face wash ऐड करेंगे, उसके बाद ये थोड़ा सा face wash इसमें ऐड करेंगे। आप इसे face wash के साथ ऐड ऐड करके face wash कर सकते हैं और इसको अच्छे से इसमें ऐड करेंगे। आप इसमें थोड़ा सा भी डाल सकते हैं या आप जितनी क्वांटिटी चाहते हैं। अच्छे से मिक्स करना है, इसको मिक्स करते रहिए। उसके बाद इसमें हम रोज़ वाटर ऐड करेंगे। रोज़ वाटर ऐड करके अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको सूखा face wash यूज़ करना है तो आप किसी एक डिब्बे में कर लीजिए और मिल्क के साथ आप face wash कर सकते हैं। आधा चम्मच मिल्क लीजिए, एक से आधा चम्मच, और थोड़ा सा आधा चम्मच face wash सूखा वाला लीजिए, उसको दोनों में मिक्स कर लीजिए और फेस पे अप्लाई कर लीजिए। फाइव मिनट तक अच्छे से मसाज करिए, उसके बाद वॉश कर दीजिए। ये हमारा झाग वाला face wash तैयार हो गया है। अच्छे से मिक्स करते रहना है। आप इसे दिन में दो बार यूज़ करिए, डे में, नाइट में।
अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिए फ्रेंड्स। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे छोटा सूखा face wash. इसके लिए हमें एक खाली कंटेनर चाहिए, उसको इसमें ऐड कर देंगे। आप इसे आप गुलाब जल के साथ भी face wash कर सकते हैं या रॉ मिल्क के साथ आप इसे face wash कर सकते हैं या आप नॉर्मल पानी से भी आप इसे face wash कर सकते हैं। ये झाग वाला face wash है और ये ड्राई face wash है। आप दो टाइप बना लीजिए अगर आपको बनाना है, वरना आप एक ही तरह का बना के रख लीजिए। आपको जब सूखा लगाना हो तो आप सूखा लगा सकते हैं और जब ये face wash झाग वाला लगाना हो तो आप ये लगा सकते हैं। Thanks for watching.